मैं Dr. Laxmi Narayan, प्रवक्ता इतिहास, राजकीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय ततारपुर, इस्मुरा, रेवाड़ी, Haryana, आप सभी विद्यार्थियों का इस व्याख्यान में स्वागत करता हूं। आज के अपने उपविषय हैं फ्रांस्वा बर्नियर व travels in the Mughal empire. इसी के साथ अपने अध्ययन काल के अन्य यात्रियों को भी पढ़ेंगे। पलसर्ट, अब्दुल रज्जाक, महमूद वली बल्खी, शेख अली हाजिन। प्यारे विद्यार्थियों, भारत व यूरोप के बीच व्यापार पहले स्थल मार्ग से होता था। भारत व यूरोप के बीच जल मार्ग से संबंध जोड़ने का श्रेय पुर्तगालियों को जाता है। जब वास्को डी गामा 17 मई चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी को भारत की कालीकट बंदरगाह पर पहुंचा। ये सबसे पहला यूरोपीय यात्री था जो पुर्तगाल से भारत सबसे पहले पहुंचा था। पुर्तगालियों के आगमन के पश्चात कई लोगों ने भारतीय सामाजिक रीति रिवाजों तथा धार्मिक प्रथाओं के बारे में विस्तृत रूप से लिखा है। उन सभी यूरोपीय यात्रियों में एक नाम सबसे अधिक चर्चित माना जाता है, वह है फ्रांस्वा बर्नियर, जो फ्रांस का निवासी था। यह एक अच्छा चिकित्सक, दार्शनिक, राजनीतिक व इतिहासकार था। फ्रांस्वा बर्नियर का जन्म 1620 ईस्वी में फ्रांस के अंजो नामक प्रांत के जू नामक शहर में हुआ। उसका परिवार पेशे से कृषक था तथा बर्नियर ने चिकित्सक की पढ़ाई की, अर्थात डॉक्टर बना। इस पेशे को करते हुए उसने फिलिस्तीन, सीरिया व मिस्र की यात्रा की। 1656 ईस्वी में वह भारत में सूरत पहुंचा तथा इसी वर्ष वह मुगल शासक शाहजहां के दरबार में गया और शाहजहां के बड़े पुत्र दारा शिकोह ने उसे अपना चिकित्सक बना लिया। उसने औरंगजेब व दारा शिकोह के उत्तराधिकार संबंधी युद्ध को देखा, यानी कि शाहजहां के पुत्रों की गद्दी को लेकर के हुई लड़ाई को इसने देखा। इन लड़ाइयों में दारा की मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद वह आर्मीनियाई अमीर दानिशमंद खान के संरक्षण में चला गया, अर्थात अब वो दानिशमंद खान के पास चला गया। उसने भारत में सूरत, आगरा, लाहौर, कासिम बाजार, मछलीपट्टनम व गोलकुंडा इत्यादि अनेक स्थानों का भ्रमण किया।
सोलह ईस्वी में वह अपने देश लौट गया और 1688 ईस्वी में अपने पैतृक स्थान पर ही उसकी मृत्यु हो गई। ये बर्नियर का फोटो है और साथ ही उसकी पुस्तक travels in the Mughal empire का कवर पेज है। बर्नियर ने अपनी यात्रा के संस्मरण travels in the Mughal empire नामक पुस्तक में लिखे हैं। फ्रांस्वा बर्नियर 1656 ईस्वी से 1668 ईस्वी तक, अर्थात 12 वर्ष तक भारत में रहा। जो कुछ भी उसने भारत में देखा और समझा, उसे वह travels in the Mughal empire में लिखता रहा। उसकी यह रचना 1670-71 में प्रकाशित हुई तथा इसे फ्रांस के शासक लुई सोलहवें को समर्पित उसने किया। पहले पाँच वर्षों में ही वह जर्मन, डच, अंग्रेजी तथा इतालवी भाषाओं में प्रकाशित हो गई। आठ बार फ्रांसीसी में इसका मुद्रण हुआ तो वहीं अंग्रेजी में भी तीन बार पुनर्मुद्रित हुई। अब तक पुनर्मुद्रित होने की परंपरा नहीं थी, यही एक ऐसी पुस्तक थी जो पुनर्मुद्रित हुई थी। 1800 ईस्वी तक अरबी और फारसी वृत्तांतों का प्रसार हस्तलिपियों से ही होता था। इस पुस्तक में जो वृत्तांत हमें मिलता है वह शाहजहां के शासनकाल के अंतिम दिनों का मिलता है, जब औरंगजेब और दारा शिकोह में सत्ता को लेकर संघर्ष चल रहा था। उसने इस उत्तराधिकार के युद्ध को स्वयं देखा था तथा उसका वर्णन इस पुस्तक में उसने किया है। वह मुगल दरबार व अमीरों के रहन सहन का भी वर्णन करता है। पूर्व व पश्चिम की तुलना में वह पूर्व को अविकसित बताता है। बर्नियर ने जो कुछ भी भारत में देखा उसकी तुलना वह यूरोप से करता था। लगभग प्रत्येक दृष्टांत में बर्नियर ने भारत की स्थिति को यूरोप में हुए विकास की तुलना में दयनीय बताया है। वह यूरोप को भारत से श्रेष्ठ दिखाने पर विशेष जोर देता है। इस आधार पर वह पूर्व को अविकसित पूर्व के रूप में वर्णित करता है, जिसकी यूरोपीय इतिहासकारों ने अपने दृष्टिकोण से व्याख्या कर भारत को यूरोप से निम्न घोषित कर दिया, क्योंकि उन इतिहासकारों ने भी इसी यात्री के वृत्तांतों को पढ़ा और अपने निर्णय दे दिए।
Travels in the Mughal Empire में मुगल सेना के साथ कश्मीर यात्रा का विवरण उसने दिया है। किस तैयारी के साथ वह कौन कौन सा सामान वह रास्ते के लिए ले जाते थे, इसका विवरण दिया है। वह नींबू के शरबत और दही को भारत की सबसे ताजगी भरी वस्तु मानता है, जो ये हमने संस्मरण का एक पुस्तक से लेकर इसमें दिया है। इसमें सारा वर्णन इसमें दिया है कि वह एक तंबू, एक दरी, चार बहुत कठोर पर हल्के बेतों से बना एक छोटा बिस्तर, एक तकिया, एक बिछौना, इस तरह से पूरी चीज़ें इसमें वो लिखता है, जिसकी हम सूची बना सकते हैं कि उस समय यात्रा में क्या-क्या वस्तुएं लेकर जाते थे। बर्नियर ने अपने यात्रा वृत्तांत में भारत में भू स्वामित्व, कृषि और कृषक के बारे में वर्णन किया है। वह भू स्वामित्व संबंधी वर्णन में लिखता है कि भारत में कृषि के पिछड़ने और किसानों के शोषण का प्रमुख कारण है। कृषि भूमि पर सम्राट का स्वामित्व होता है। उसके अनुसार भारत में भूमि पर किसान का निजी स्वामित्व नहीं था, यानी कि कृषि भूमि किसान की अपनी नहीं होती थी, बल्कि सारे साम्राज्य की भूमि का मालिक स्वयं सम्राट था। जबकि यूरोप में, यानी कि वो अपने देश से तुलना करता है, भूमि पर जनता का निजी स्वामित्व था, यानी कि किसान भूमि का मालिक होता था फ्रांस में। बर्नियर के अनुसार निजी स्वामित्व का अभाव राज्य जनता दोनों के लिए हानिकारक था। वो दो बातें विशेष तौर पर लिखता है। कृषक किसी भी प्रकार का निवेश भूमि में नहीं करते थे, क्योंकि वे जानते थे कि यह भूमि उसकी संतान के नाम नहीं होगी। न ही वे किसी तरह का भूमि सुधार करने में रुचि रखते थे, क्योंकि उन्हें डर रहता था कि अगली बार मुझे ये जमीन कृषि के लिए मिलेगी या नहीं। इसी तरह से ग्रामीण समाज का भी वह वर्णन करता है। वह लिखता है, किसानों पर लगान वसूली में अत्याचार होते थे, उन्हें जीवन निर्वाह के साधनों से वंचित कर दिया जाता था तथा बच्चों से भी हाथ धोना पड़ता था, उन्हें दास बना लिया जाता था, इसलिए किसान गांव छोड़कर भाग जाते थे। ये हम विवरण इस सारे में पढ़ सकते हैं पूरी डिटेल के साथ। शासक व समाज के बारे में भी बर्नियर लिखता है। बर्नियर ने मुगल सम्राट को भिखारियों व क्रूर लोगों का राजा कहा है।
वह लिखता है कि इसके शहर व नगर विनिष्ट तथा खराब हवा से दूषित हैं, इसके खेत झाड़ीदार तथा घातक हैं, दलदल से भरे हुए हैं। इसका मात्र एक ही कारण मानता है, राजकीय भूस्वामित्व। परंतु हम पीछे पढ़ रहे थे कि किस तरह से अल्बेरूनी ने यहाँ की भूमि और कृषि को अच्छा बताया है। भूमि स्वामित्व व ग्रामीण समाज की अवधारणा का मूल्यांकन करते हैं। बर्नियर के वृत्तांत से भारत की दुर्दशा का चित्र आंखों के सामने आता है, परंतु यह वर्णन स्पष्ट तौर पर एक पक्षीय दिखता है। एक बार देखते हैं भूस्वामित्व के बारे में क्या लिखता है। भारत आए अन्य यात्री जैसे Edward Terry, Sir Thomas Roe, Pulsart जो इसके समकालीन थे, भारत की स्थिति को अच्छा बताते हैं, सकारात्मक बताते हैं। मुगल कालीन किसी भी दस्तावेज से यह जानकारी नहीं मिलती कि सारी भूमि का मालिक सम्राट था। फिर अबुल फजल का जो विवरण हमें अकबरनामा में मिलता है, वह बताता है कि भू राजस्व को राजत्व का पारिश्रमिक बताता है, जो प्रजा की सुरक्षा और प्रशासकीय खर्चों के लिए लिया जाता था। यह लगान या किराया नहीं था। बर्नियर के समकालीन तवेर्नियर व मनुची का वृत्तांत भी बर्नियर के मत की पुष्टि नहीं करता। तो इस तरह हम देखते हैं कि बर्नियर का यह वृत्तांत पूरी सत्ता पर आधारित नहीं है। ग्रामीण समाज के बारे में बर्नियर क्या वर्णन करता है? बर्नियर का ग्रामीण समाज का चित्रण भी सत्य से परे है, जो इस बात की पुष्टि करता है कि वह भारतीय समाज को समझ नहीं पाया था। सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी में समाज में चारित्रिक दृष्टि से सामाजिक व आर्थिक अंतर बड़े स्तर पर थे। इस समाज में एक और बड़े बड़े जमींदार थे जो भूमि पर उच्च अधिकारों का प्रयोग करते थे। दूसरी ओर अस्पृश्य भूमि विहीन श्रमिक थे। इन दोनों के मध्य में वो कृषक बताता है जो किराए के श्रम का प्रयोग करके माल उत्पादित करता था, यानी कि कृषक जमीन लेता था, लेबर लेता था किराए की और माल बनाता था, यानी कि खेती करता था। कृषक में भी एक छोटे किसानों के रूप में कृषक थे जो मुश्किल से अपना गुजारे योग उत्पादन कर पाते थे। बर्नियर भारत में भी यूरोप जैसे मध्यम वर्ग की आशा करता है, जिसके न दिखने की स्थिति में वह निष्कर्ष निकाल लेता है कि भारत में मध्यम वर्ग नहीं है, जो उसका अनुमान सर्वथा गलत था।
कुछ उसके विरोधाभास पूर्ण सामाजिक सच्चाइयों पर नजर डालते हैं। बर्नियर कई जगह स्वयं अपनी ही बातों से उलट लिखता है। वह एक जगह लिखता है कि भारतीय दस्तकारी इसलिए पतनशील है, राजा से प्रोत्साहन नहीं मिलता। फिर वह स्वयं लिखता है कि भारतीय शिल्पकार आलसी होते हुए भी बहुत सारे उत्पादनों का निर्यात करते हैं, इस कारण भारत में बड़े पैमाने पर सोना चांदी आता है। अब वो लिखता है कि भाई पतनशील है, दूसरी तरफ लिखता है कि बड़े पैमाने पर निर्यात करते हैं और सोना चांदी आता है, तो दोनों विरोधाभासी बातें हैं। फिर एक और बात लिखता है, वह लिखता है कि राजकीय स्वामित्व के कारण कृषि पिछड़ी हुई थी, वह रेतीली वह बंजर भूमि बताता है। फिर वह अपनी बात से ही उलट जाता है, वह लिखता है भारत का बड़ा भूभाग मिस्र से भी उपजाऊ है। अब रेतीली बंजर भी लिखता है, रेतीली बंजर भूमि भी लिखता है और उपजाऊ भी लिखता है। बर्नियर राजकीय कारखानों का भी वर्णन करता है। मुगल काल में शाही आवश्यकता की पूर्ति के लिए वस्तुएं एक स्थान पर बनती थी, जिन्हें राजकीय कारखाने कहा जाता था। वह इसका विस्तृत विवरण देता है। संभवतः बर्नियर एकमात्र ऐसा इतिहासकार है जो भारतीय कारखानों की कार्य प्रणाली का विस्तृत विवरण प्रदान करता है। वह लिखता है, कई स्थानों पर बड़े-बड़े कक्ष दिखाई देते हैं जिन्हें कारखाना अथवा शिल्पकारों की कार्यशाला कहते हैं, और उन बड़े-बड़े कक्षों में अलग-अलग काम करने वाले कारीगर बैठे होते थे और उनमें शाही महल की आवश्यकताओं की पूर्ति का सामान बनता था। बर्नियर यूरोप को एक चेतावनी भी देता है। बर्नियर चेतावनी देता है कि यदि यूरोपीय शासकों ने मुगल ढांचे का अनुसरण किया तो उनके राज सुशिष्ट तथा फलते फूलते नहीं रह जाएंगे। वे जल्द ही रेगिस्तान तथा निर्जन स्थानों, भिखारियों तथा क्रूर लोगों के राजा बनकर रह जाएंगे। शहर व नगर रहने योग्य नहीं रहेंगे, वे विनाश की स्थिति में आ जाएंगे। प्यारे विद्यार्थियों, उनके इस विवरण को आप इसमें डिटेल में पढ़ सकते हैं। शहरों संबंधी वृत्तांत भी बर्नियर देता है। वह लिखता है, भारत की 15% जनसंख्या शहरों में रहती है। यह शहरी जनसंख्या का अनुपात तत्कालीन यूरोप की शहरी जनसंख्या से अधिक है।
वह भारतीय नगरों को शिविर नगर कहता है। वह कहता है कि इन नगरों का अस्तित्व शाही शिविर के साथ ही होता है। जब शिविर लगते हैं तो ये नगर विकसित हो जाते हैं, जब वहाँ से शाही शिविर प्रस्थान करता है तो ये नगर उजड़ जाते हैं, पतन हो जाता है। इन नगरों की सामाजिक व आर्थिक आधारशिला ठीक नहीं थी, बल्कि राजकीय शिविर पर ही निर्भर थी। उस समय के अन्य साक्ष्यों से यह सिद्ध होता है कि बर्नियर की यह धारणा भी ठीक नहीं है, क्योंकि भारत में उसमें बड़े बड़े नगर थे, जैसे व्यापारिक नगर, आगरा जैसे बड़े व्यापारिक नगर थे उस समय, धार्मिक नगर हरिद्वार है, है बड़ा धार्मिक नगर है, बंदरगाह नगर, तीर्थ स्थान व प्रशासनिक नगर भी थे। इन नगरों में व्यापारी वर्ग, चिकित्सक, अध्यापक, अधिवक्ता, चित्रकार, वास्तुविद, संगीतकार, सुलेखक आदि रहते थे। बर्नियर लिखता है कि सामाजिक व आर्थिक आधारशिला ठीक नहीं थी, तो इसका भी हम निरीक्षण करते हैं, उदाहरण देखते हैं। हमारे यहाँ व्यापारी अक्सर अपनी जाति व व्यावसायिक संस्थाओं के माध्यम से संगठित रहते हैं, अपने संगठन बना लेते हैं। पश्चिमी भारत में ऐसे समूहों का महाजन कहा जाता है जिसका मुखिया सेठ होता है। अहमदाबाद का एक उदाहरण है। अहमदाबाद जैसे शहरी केंद्रों पर सभी महाजनों का सामूहिक प्रतिनिधित्व व्यापारिक समुदाय के मुखिया द्वारा होता था, जिसे नगर सेठ कहते हैं। तो यानी कि हमारे यहाँ सामाजिक और आर्थिक ढांचा भी बड़ा मजबूत था, आधारशिला उसकी मजबूत थी। विद्यार्थियों, बर्नियर की धारणा का अन्य लेखकों पर क्या प्रभाव पड़ा? बर्नियर की पुस्तक travels in the Mughal empire का अनेक भाषाओं में अनुवाद होना और बार-बार प्रकाशन होना, ये इस बात को जताती है कि यह पुस्तक कितनी लोकप्रिय हो गई थी। इसने भू स्वामित्व के मुद्दे पर यूरोप को एक विचार दिया और अनेक लेखकों ने इसका भरपूर प्रयोग किया। यहाँ पर हम दो लेखकों को पढ़ेंगे जिन पर बर्नियर की पुस्तक का विशेष प्रभाव पड़ा, वो थे मॉन्टेस्क्यू और कार्ल मार्क्स। इन्होंने विभिन्न प्रकार की धारणाएं भारत के बारे में बनाई। मॉन्टेस्क्यू की क्या धारणा बनी? मॉन्टेस्क्यू 18वीं सदी का फ्रांसीसी चिंतक था। उसने बर्नियर के सिद्धांत का प्रयोग कर निरंकुशता के सिद्धांत को स्थापित करने का प्रयास किया। उसने प्रसार किया कि एशिया के शासक अति निरंकुशता के कारण अपनी प्रजा को गरीबी व दासता की स्थिति में रखते हैं।
राजा के पास सारी कृषि भूमि का मालिकाना हक होने के कारण शासक व अमीर वर्ग को छोड़कर सभी की स्थिति चिंतनीय थी, जबकि हम देख चुके हैं पीछे कि सारी भूमि का मालिक शासक नहीं होता था भारत में। ये बर्नियर की गलत धारणा थी। कार्ल मार्क्स पर बर्नियर की धारणाओं का क्या प्रभाव पड़ा? कार्ल मार्क्स ने बर्नियर के कृषि भूमि स्वामित्व के सिद्धांत का प्रयोग एशियाई उत्पादन शैली तथा व्यवस्था को समझने में किया। वह स्पष्ट करता है कि उपनिवेशवाद से पहले भारत व अन्य एशियाई देशों में अधिशेष का अधिग्रहण राज्य करता था। इसके कारण से एक ऐसे समाज का निर्माण हुआ जो काफी हद तक स्वायत्त था तथा आंतरिक दृष्टि से सामंतवादी था। यानी कि अधिशेष के कारण से भारत में सामंतवाद बना, ये कार्ल मार्क्स की एक धारणा बनी। इस व्यवस्था में शासक का ग्रामीण सामंती समुदाय पर नियंत्रण था। वे शासक को अधिशेष देते रहते थे। यानी कि ग्रामीण क्षेत्र में भी कुछ सामंत हो गए थे जो किसानों से अधिशेष इकट्ठा करते थे और राजा को देते थे। वो कार्ल मार्क्स जो हैं वो यूरोपियन शैली में भारतीय समाज व्यवस्था को देख रहे हैं। शासक उनके आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करता था, यानी कि सामंतों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करता था। यदि सामंत अधिशेष भेजते रहते थे, ये स्थिति जो हम पढ़ रहे हैं ये यूरोप में थी, ना कि भारत में ऐसी स्थिति थी। वास्तव में यह प्रणाली गतिहीन तथा निष्क्रिय थी, क्योंकि समाज शासक व समाज में यह एक समझौता था। जिस तरह से यूरोप में होता है वैसी ही कल्पना कार्ल मार्क्स भारत में कर रहे हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल भारत में नहीं था। परंतु ये दोनों लेखक विचारक कभी भी भारत नहीं आए, मॉन्टेस्क्यू और कार्ल मार्क्स। इन्होंने सिर्फ बर्नियर की पुस्तक को पढ़ करके ही अपनी धारणा बनाई थी। इस तरह से भारत के बारे में विदेशों में अच्छी धारणा नहीं बनी और जब भारत के अनेक लेखक, अनेक विद्वान विदेशों में जाते थे तो उनको बड़ा भारी स्पष्टीकरण भारत के बारे में देना पड़ता था। आओ विद्यार्थियों, अब अन्य यात्रियों के बारे में जानकारी लेते हैं जो हमारे अध्ययन काल के दौरान भारत में आए और उन्होंने भारत के बारे में क्या लिखा है।
पल्सर्ट आया। पल्सर्ट नामक डच यात्री ने सत्रहवीं शताब्दी ईस्वी के आरंभिक दशकों में भारतीय उपमहाद्वीप की यात्रा की थी। बर्नियर की तरह ही वह भी लोगों में व्यापक गरीबी देख करके अचंभित था। वह लिखता है, लोग इतनी अधिक तथा दुखद गरीबी में रहते हैं कि इनके जीवन को मात्र नितांत अभाव के घर तथा कठोर कष्ट दुर्भाग्य के आवास के रूप में चित्रित अथवा ठीक प्रकार से वर्णित किया जा सकता है। यानी कि गरीबी की तुलना वो नितांत अभाव के घर, कठोर कष्ट दुर्भाग्य के आवास से कर रहा है। पल्सर्ट इस गरीबी के लिए राज्य को उत्तरदायी ठहराता है। वह कहता है, कृषकों को इतना अधिक निचोड़ा जाता है कि पेट भरने के लिए उनके पास सूखी रोटी भी मुश्किल से बनती है। एक यात्री आए अब्दुल रज्जाक, एक ईरानी राजदूत थे जिसने 1440 ईस्वी में दक्षिण भारत की यात्रा की। इसका यात्रा वृत्तांत संवेगों और अवबोधनों का एक रोचक मिश्रण है। वह जब कालीकट उतरा तो उसने जो देखा उससे वह दुखी हुआ और विचित्र देश बताया। परंतु जब वह यात्री मंगलौर के एक मंदिर को देखकर बड़ा ही प्रभावित हुआ था। मंदिर की मूर्ति की सजीवता को देखकर उसने कहा, इस शिल्प और कारीगरी के क्या कहने। वह यात्री विजयनगर की चमक दमक से बड़ा ही प्रभावित हुआ था। यह विजयनगर की बसावट, वहाँ कारीगरों की कलाकारी, बाजार, राजा के महल आदि से बड़ा प्रभावित हुआ था। इनके यात्रा का एक दृष्टांत इसमें दिया गया है विद्यार्थियों, आप इसमें पढ़ सकते हैं उन्होंने क्या लिखा है भारत के बारे में। एक अन्य यात्री महमूद वली बल्खी भारत आया। इसने 1620 के दशक में भारत की यात्रा की थी। यह भारत की संत परंपरा से तथा उनके आध्यात्मिक संदेशों से बड़ा प्रभावित हुआ था और उस प्रभाव में आकर के वह कुछ दिन के लिए भारत के सन्यासियों के साथ सन्यासी बन गया था।
एक अन्य यात्री आए शेख अली हाजिन। शेख अली हाजिन ने 1740 ईस्वी में उत्तर भारत की यात्रा की थी। यह भारत यात्रा से बड़ा निराश हुआ। वह भारत से घृणा करने लगा। इस यात्री की कल्पना क्या थी, ये क्यों निराश हुआ? वह चाहता था कि भारत में उसका बड़ा स्वागत हो, परंतु ऐसा नहीं हुआ। इससे उसके मन में भारत की छवि अच्छी नहीं बनी। अब विद्यार्थियों, महिलाओं की स्थिति के बारे में जानते हैं। हमारे अध्ययन काल के दौरान महिलाओं की स्थिति के बारे में यात्रियों ने क्या लिखा है। हमने तीन यात्रियों के बारे में जाना। इन सभी ने भारतीय समाज के बारे में भी विस्तृत वर्णन किया है। अब हम इन यात्रियों द्वारा महिलाओं की स्थिति का कैसा वर्णन किया गया है देखते हैं। Sati प्रथा। यात्रियों के वृत्तांत में Sati प्रथा का विवरण सर्वाधिक चर्चा वाला विषय रहा है। यह ऐसी प्रथा थी जिसके बारे में यात्री विशेषकर पश्चिम के लोग सोच भी नहीं सकते थे। जिन यात्रियों ने पूर्वी समाज को पश्चिम से हीन तथा असभ्य बताया है, उसके पीछे Sati प्रथा सबसे महत्वपूर्ण थी। इब्न बतूता, एडवर्ड टेरी तथा बर्नियर ने अपने वर्णन में Sati होने व करने के तरीकों का वर्णन किया है। इनके वर्णनों से स्पष्ट होता है कि कुछ महिलाएं खुशी से Sati होती थी तो वहीं कुछ महिलाएं इस कार्य के लिए बाध्य की जाती थी। बर्नियर इस बारे में एक बड़ा ही मार्मिक वर्णन करता है। उस मार्मिक वर्णन को विद्यार्थियों हम इसमें पढ़ सकते हैं। ये बुक से हमने लिया है। लाहौर में मैंने एक बहुत ही सुंदर अल्पवयस्क विधवा, जिसकी आयु मेरे विचार से बारह वर्ष से अधिक नहीं थी, को बलि होते हुए देखा। उस भयानक नरक की ओर जाते हुए वह असहाय छोटी बच्ची जीवित से भी अधिक मृत प्रतीत हो रही थी। उसके मस्तिष्क की व्यथा का वर्णन नहीं किया जा सकता। वह कांपते हुए बुरी तरह रो रही थी, लेकिन तीन या चार ब्राह्मण, एक बूढ़ी औरत जिसने उसे अपने आस्तीन के नीचे दबाया हुआ था, की सहायता से उस अनिच्छुक पीड़िता को जबरन घातक स्थल की ओर ले गए। उसे लकड़ियों पर बैठाया, उसके हाथ और पैर बांध दिए ताकि वह भागने जाए।
और इस स्थिति में उस मासूम प्राणी को जिंदा जला दिया गया। मैं अपनी भावनाओं को दबाने में और उनके कोलाहलपूर्ण तथा व्यर्थ के क्रोध को बाहर आने से रोकने में असमर्थ था। किस तरह से उस छोटी बच्ची को जला दिया गया, कितना मार्मिक वर्णन। हाँ विद्यार्थियों, अब भारत में दास और दासियों की क्या स्थिति थी इस बारे में जानते हैं। दास प्रथा के बारे में अधिक जानकारी हमें इब्न बतूता से ही मिलती है। वह लिखता है, दास बाजार में इस तरह बिकते थे जैसे दैनिक प्रयोग की वस्तुएं। लोग दासों को घरेलू कार्य व उपहार के लिए खरीदते थे। जब वह स्वयं सिंध पहुंचा तो उसने सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक को भेंट देने के लिए घोड़े, ऊंट और दास भी खरीदे। उसने मुल्तान पहुंचकर वहां के गवर्नर को किशमिश व बादाम के साथ एक दास भी खरीदा था। सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने नासरुद्दीन नामक एक धर्मोपदेशक को उसके ज्ञान व प्रवचन से प्रभावित होकर एक लाख टके तथा दो सौ दास दिए थे। इब्न बतूता के अनुसार पुरुष दासों का प्रयोग घरेलू कार्यों जैसे बाग बगीचों की देखभाल, पशुओं की देखरेख, महिलाओं और पुरुषों की पालकी व डोली को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में होता था। दासियां शाही महल और अमीरों के आवास पर घरेलू कार्य करती थी और दासियां संगीत गायन के लिए भी खरीदी जाती थी। यह बताता है कि शासक की बहन की शादी में इन दासियों ने उच्च कोटि के कार्यक्रम प्रस्तुत किए। सुल्तान अपने अमीरों व दरबारियों पर नियंत्रण रखने के लिए भी दासियों का प्रयोग करता था। इब्न बतूता लिखता है, यह सम्राट की आदत है हर बड़े या छोटे अमीर के साथ अपने दासों में से एक को रखने की, जो उसके अमीरों की मुखबिरी करता है, यानी कि चुपचाप उनकी जानकारी इकट्ठी करता रहता है। वह महिला सफाई कर्मचारियों की नियुक्ति भी करता है जो बिना बताए घर में दाखिल हो जाती हैं और दासियों के पास जो भी जानकारी होती है वे दासियां इन महिला सफाई कर्मचारियों को दे देती हैं। अधिकांश दासियों को हमलों व अभियानों के दौरान बलपूर्वक प्राप्त किया जाता था। बतूता यह भी बताता है कि घरेलू कार्य करने वाली दासियों की कीमत बहुत कम होती थी, इसलिए अधिकांश परिवार इन्हें खरीद लेते थे। अधिक नहीं तो कम से कम एक या दो दासी तो घर में मिल ही जाती थी।
महिलाओं व श्रमिकों के संबंध में भी इन यात्रियों ने वर्णन किया है। यात्रियों ने अपने वर्णन में महिलाओं व श्रमिकों के बारे में कुछ अन्य जानकारी भी दी है। उनके अनुसार उनका श्रम कृषि और गैर कृषि उत्पादन दोनों में महत्वपूर्ण था। महिलाएं परिवार की व्यावसायिक व व्यापारिक गतिविधियों में हिस्सा लेती थी। कभी-कभी वे परिवार के विवादों को अदालत तक भी ले जाती थी, लेकिन सामाजिक मर्यादा के अनुरूप उनसे घर की चार दीवारी में ही रहने की आशा की जाती थी। इस तरह हम देखते हैं कि श्रमिक का कार्य पुरुष व महिला दोनों ही करते थे। ये मुख्य रूप से दास दासी ही होते थे। कई बार ये गैर कृषक समुदाय से भी होते थे। इनकी मजदूरी प्राय बहुत कम होती थी। ये दिन रात कार्य करते थे तथा इनका जीवन बड़ा ही कष्टपूर्ण होता था। इसी के साथ ये व्याख्यान समाप्त होता है। अब कुछ अभ्यास के प्रश्न। फ्रांस्वा बर्नियर कौन था? बर्नियर ने भारत में भूस्वामित्व के बारे में क्या विचार दिए हैं? बर्नियर के वृत्तांत से उभरने वाले शहरी केंद्रों के चित्र पर चर्चा कीजिए। बर्नियर की अविकसित पूर्व की धारणा की व्याख्या कीजिए। यात्रियों के वृत्तांत से सती प्रथा के बारे में क्या धारणा मिलती है? यात्रियों के वृत्तांत से दास दासियों के बारे में क्या वर्णन मिलता है? इसी के साथ आज का हमारा व्याख्यान समाप्त होता है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।